इस मनोरम वीडियो में हम मराठों द्वारा सामना किए गए अनकहे रहस्यों और महाकाव्य संघर्षों को उजागर करते हुए Chhatrapati Sambhaji की हत्या के बाद के उथल-पुथल में तल्लीन हैं। इतिहास के माध्यम से एक रोमांचक यात्रा पर हमसे जुड़े, क्योंकि हम मराठा साम्राज्य के लचीलेपन और दृढ़ संकल्प को उजागर करते हैं। Sambhaji की मृत्यु के बाद उनके छोटे भाई Rajaram नए छत्रपति के रूप में सिंहासन पर चढ़े। हालांकि Rajaram का शासन लगातार युद्ध से त्रस्त था और मराठों को मुगल साम्राज्य की पूरी ताकत का सामना करना पड़ा, जिसने उनकी बढ़ती शक्ति को कुचलने की कोशिश की। भारतीय इतिहास के एक कम ज्ञात अध्याय की इस दिलचस्प खोज को देखना न भूलें। तो आइए सुनते हैं अनकहे रहस्यों का अनावरण, Chhatrapati Sambhaji maharaj की हत्या के बाद मराठों का संघर्ष। Chhatrapati Sambhaji की हत्या के बाद मराठों को राजनीतिक उथल-पुथल और सैन्य संघर्षों द्वारा चिह्नित एक चुनौतीपूर्ण अवधि का सामना करना पड़ा। शिवाजी के पुत्र Chhatrapati Sambhaji मराठा साम्राज्य के दूसरे शासक थे। 1689 में सम्राट औरंगजेब के आदेश के तहत मुगल सेना द्वारा उनकी हत्या ने मराठों को एक गंभीर झटका दिया। Sambhaji की मृत्यु के बाद उनके छोटे भाई Rajaram नए छत्रपति के रूप में सिंहासन पर चढ़े। हालांकि Rajaram का शासन लगातार युद्ध से त्रस्त था और मराठों को मुगल साम्राज्य की पूरी ताकत का सामना करना पड़ा, जिसने उनकी बढ़ती शक्ति को कुचलने की कोशिश की। Rajaram को छिपना पड़ा और मुगलों का विरोध करने के लिए छापामार रणनीति अपनानी पड़ी। मुगल पीछा से बचने के लिए उन्होंने मराठा साम्राज्य की राजधानी को रायगढ़ से विभिन्न स्थानों पर स्थानांतरित कर दिया, जिसमें वर्तमान तमिलनाडु में जिंजी और जिंजी किले शामिल हैं। इस समय के दौरान Rajaram की रानी Tarabai ने मराठा प्रतिरोध का नेतृत्व करने और साम्राज्य को बरकरार रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। महत्वपूर्ण चुनौतियों का सामना करने के बावजूद मराठों ने मुगलों के आगे घुटने नहीं टेके। मराठों द्वारा नियोजित गुरिल्ला युद्ध रणनीति, उनके रणनीतिक गठबंधनों और उनके सैनिकों की वीरता के साथ मिलकर उन्हें मुगल सेना के खिलाफ अपने प्रतिरोध को बनाए रखने में मदद मिली। मराठों को वश में करने के अपने प्रयासों में मुगल कमजोर पड़ गए थे और वे अपने प्रभाव को पूरी तरह से समाप्त करने में असमर्थ थे।
एक हज़ार सात सौ में Rajaram की मृत्यु के बाद उनकी विधवा Tarabai ने अपने युवा पुत्र शिवाजी द्वितीय की ओर से शासन ग्रहण किया। उनके नेतृत्व में मराठों ने मुगलों के खिलाफ अपना संघर्ष जारी रखा। Tarabai के शासनकाल में सैन्य सफलता और असफलता दोनों का दौर देखा गया, लेकिन वह मराठों के कारण को जीवित रखने में सफल रही। Chhatrapati Sambhaji की हत्या ने मराठा इतिहास में एक महत्वपूर्ण मोड़ दिया, जिससे युद्ध और राजनीतिक अस्थिरता का एक लंबा दौर चला। हालांकि मराठों ने मुगलों के खिलाफ अपने प्रतिरोध को जारी रखा और उनके प्रयासों ने छत्रपति शिवाजी द्वितीय और पेशवा बाजीराव प्रथम जैसे व्यक्तित्वों के नेतृत्व में मराठा साम्राज्य के भविष्य के उदय की नींव रखी। प्रिय दोस्तों, अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो कृपया मेरे YouTube चैनल को अधिक से अधिक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। आपका अपना विजय जगताप।